हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप? आज की वीडियो सबसे पहले कल बच्चों का रिजल्ट आया है सेमेस्टर फोर एसओएल का ऑनर्स का, और रेगुलर का बहुत पहले आ चुका था। हालांकि सब्जेक्ट सिलेक्शन को लेके मैंने बना दिया है, फिर भी काफ़ी सारे बच्चों को कंफ्यूजन है, सर it still हम कंफ्यूज हैं, करना क्या है। तो मैं सेमेस्टर चार b.com ऑनर्स की बात करूंगा सिर्फ इस वीडियो में। अदर कोई सब्जेक्ट्स वाले बच्चे हैं तो उनके लिए बेनिफिशियल नहीं होगा, देखना चाहते हैं तो आप देख सकते हैं। सबसे पहले सर हमारे फ्यूचर्स आगे क्या करियर डिसाइडेड है। मैं एम b.com यानी कॉमर्स बैकग्राउंड से रिलेटेड बात करूं, आपका हो सकता है कि आप एम कॉम करो, साथ के साथ आपका हो सकता है कि आप एन टी ए यानी आप यूजीसी नेट की तैयारी करो, ठीक है। साथ के साथ हो सकता है आप एम बी ए करो, किसी भी सब्जेक्ट में कर सकते हो एम बी ए। साथ के साथ हो सकता है आप सी ए करो या फिर सी एस करो या फिर सी डब्ल्यू ए करो। साथ के साथ आपका मन करता है तो सी पी ए करो, ए सी सी ए करो, सी एफ ए करो। साथ के साथ आपका मन करता है तो कोई अदर कोर्सेस आप कॉमर्स से रिलेटेड कर सकते हो, like आप अकाउंटेंट वगैरह का कोर्स कर लेते हो। जनरली अकाउंटेंट वगैरह का कोई कोर्स होता ही नहीं है, वो बनाया हुआ है। वो जब तक आप किसी चार्टेड अकाउंटेंट के पास या किसी फर्म के पास एज अ इंटर्न काम नहीं करते, एज अ आर्टिकलशिप नहीं करते, तो आपको काम नहीं आएगा। आप जित-, चाहे जितना मर्जी कंप्यूटर कोर्स कर लीजिए, उसका फायदा फर्क नहीं पड़ता। तो ये कुछ एक, अ, हमारा सिनेरियो है जो कि हमारा b.com के बाद अगला पड़ाव आता है। मेनली, अ, b.com के करने के बाद हम इसके बारे में सोचते हैं कि ये करना चाहिए। तो इन सभी कोर्स में से अगर आपका कोई भी कोर्स अगर वन परसेंट भी मन करता है कि हम कर सकते हैं शायद फ्यूचर के अंदर, या आपका एम बी ए हो गया, सी ए सी एस हो गया, सी एफ ए सी एस, ये सारे हो गए, या फिर आप और किसी के अंदर जैसे आप बैंकिंग के अंदर कोई कोर्स, बहुत सारे बैंकिंग पोर्टफोलियो मैनेजमेंट वगैरह बन जाते हैं कोर्सेज, तो उसको करना चाहते हो तो ये। तो सर आपके पास चार सब्जेक्ट हैं। सबसे पहला जो सब्जेक्ट है ना, उसके अंदर आपको दिया जाता है सर एफ एम, और नंबर दो दिया जाता है principle of marketing, of marketing. ये तो सर कोर है, तो इसके अंदर मैं क्या बोलूं, और अगर मुझे बोलना भी होता तो मैं यही बोलता इन दोनों में से आप कोई एफएम लीजिए, लेकिन ये तो दोनों कोर है, ये तो लेना ही लेना है आपको, करेक्ट, ये तो आपको लेना ही लेना है। इसके बाद आ जाते हैं सर ऑप्शनल। ऑप्शनल में एक सब्जेक्ट आप ले लीजिए यहाँ पे management account, ठीक है, management account. सर इसके बाद एक सब्जेक्ट आप ले लीजिए बिजनेस स्टैट्स, क्योंकि मैंने जो सब्जेक्ट्स देखा है कहीं कहीं ना कहीं मैं स-, ये सारे जो सब्जेक्ट्स मैं बता रहा हूँ ना, इन सभी के मैंने सिलेबस को बहुत डिटेल में डिस्कशन मतलब पढ़ा है, और क्या सब्जेक्ट्स के अंदर क्या कंटेंट है और बच्चा कैसे तैयारी करेगा, उन सभी को मैं देख करके बता रहा हूँ, ना कि बस ऐसे ही। एमकॉम करेंगे management account आएगा, सेमेस्टर वन टू थ्री फोर किसी में भी management account आ जाएगा, डिपेंड करता है किस यूनिवर्सिटी से कर रहे हैं।
एफएम और ये तो पढ़ ही रहे हैं, तो एफएम भी एमकॉम में आएगा, principles of marketing भी एफएम में आएगा, ठीक है। इसके बाद हम बात करते हैं यूजीसी नेट करते हो तो आपके दो पेपर होते हैं, एक फर्स्ट पेपर होता है जो कि जनरल पेपर होता है, एक होता है सब्जेक्टिव वाइज, जैसे कॉमर्स वाले बच्चों के लिए तो उसके अंदर जो अकाउंट्स वाला सेक्शन होता है, अकाउंट्स में सारा का सारा आएगा। क्या क्या आएगा सर? management account भी आएगा सर, financial management भी आएगा। तो मैं इसलिए बोल रहा हूँ कि आप management account लीजिए। इसके बाद सर बिजनेस स्टैट्स भी होगा उसके अंदर, जो सेकंड पार्ट है। एमबीए करोगे बिजनेस स्टैट्स भी पढ़ना पड़ेगा आपको, management account भी पढ़ना पड़ेगा। एमबीए में अगर management account नहीं पढ़ा तो फिर क्या पढ़ा, management account तो आना ही है। और in fact advance management account आ जाता है। इसके बाद हम देखें सीपीए, सीसीए, इसके अंदर इकोनॉमिक्स यानी स्टैट्स का, management account का बहुत बड़ा रोल रहता है, और बैंकिंग के अंदर भी आपका स्टैटिक्स का ज़्यादा रोल दे देते हैं, कई बार पोर्टफोलियो मैनेजमेंट वगैरह करते हैं। सीए सीएस के अंदर देखो स्टैट्स तो नहीं आता, लेकिन हाँ सीए सीएस के अंदर एमए और एफएम से आप बच नहीं सकते किसी हद तक। ये तो कोर्स, उसके अंदर कोर वोर नहीं होता, ये सब्जेक्ट है आपके पास, बात खत्म। तो ये जो मैं आपको सब्जेक्ट्स बता रहा हूँ उसके बिहाफ पे बता रहा हूँ। अब कुछ बच्चों का ऐसा रहा कि सर आ, मेरा रिजल्ट आया, रिजल्ट के अंदर आ रहे हैं, तो मैं बता दूं सिंपल, जो आ रहे हैं इसका मतलब आपका पेपर चेक नहीं हुआ, पेपर चेक होके आपको मिल जाएगा, बाद में RESULT अपडेट हो जाएगा। कुछ बच्चे कह रहे हैं सर मेरे में एफ लिखा हुआ, तो एफ का मतलब है जीरो मार्क्स भी दिया हुआ है, तो इसका मतलब है कि आपको मार्क्स उसके अंदर मिले तो, लेकिन इतने मार्क्स नहीं मिले कि आप पास हो पाओ, इस पेपर को आपको दोबारा देना पड़ेगा। बिल्कुल सिंपल सी बात है, आप ज़्यादा दिमाग इसमें लगाना नहीं है और ज़्यादा सोचने की जरूरत नहीं है। और सीजीपीए जो कैलकुलेट करते हैं ना, वो जीरो वाले मार्क्स को भी काउंट करके कर लेते हैं। तो आप जिसमें फेल, अगर जिसमें आपके मार्क्स नहीं आए उस पॉइंट को हटा के फिर आप सीजीपी कैलकुलेट करिए, ठीक है। अब मैं ऑप्शन बोलेंगे सर ये तो कोर है, इसके बीच में ऑप्शन की भी बात करें, मैं ऑप्शन भी दिखा देता हूँ। ये देखिए रेगुलर कॉलेज का ऑप्शन है, ऑल्दो मैंने पहले भी दिखाया हुआ है। तो इसके अंदर आपको एमए मिलता है, ऑर्गेनाइजेशन बिहेवियर। तो बाकी ये सब्जेक्ट्स भी आगे आते हैं, ऐसा नहीं है कि ये सब्जेक्ट नहीं आएगा सर, ये सब्जेक्ट आगे, सारे सब्जेक्ट्स हैं जो आगे कनेक्ट होंगे। लेकिन फिर भी सर आप ऐसा क्यों कह रहे हो? क्योंकि इसका आपको आगे ट्यूशन नहीं मिलेगा, आगे चल के आपको कोचिंग नहीं मिलेगा, जिससे आपको प्रॉब्लम फेस करना पड़ेगा। तो अभी पढ़ लोगे तो आगे आप सेल्फ स्टडी कर सकते हो उसका। और बाकी ये वाला तो देखो अभी भी अगर मैं बोलूं तो अभी भी आप सेल्फ करोगे ये, है ना, अभी भी तो आप सेल्फ ही करोगे और आगे मिलेगा तब भी सेल्फ कर लोगे। तो आगे जो होता है ना प्रैक्टिकल सब्जेक्ट के लिए आपको थोड़ी बहुत हेल्प की जरूरत पड़ती है, इसलिए मैं सिर्फ आपको ये बातें बता रहा हूँ। तो सर इसमें से मैंने आपको चूज करने को बोला मैनेजमेंट, डिसिप्लिन सब्जेक्ट में कॉर्पोरेट टैक्स प्लानिंग हो गया, फाइनेंशियल मार्केट इंस्टीट्यूशन हो गया, एडवर्टीजमेंट पर्सनल सेलिंग हो गया। सर ये सारे के सारे सब्जेक्ट्स कोई पूछेगा ना सर बेस्ट कौन सा है, सारे सब्जेक्ट बेस्ट हैं, मैं इसको रिकमेंडेशन करूंगा लेने के लिए। क्यों? क्योंकि आगे जब आपको स्टेट्स आएगा तो आप सेल्फ नहीं कर पाओगे, तो इसलिए अभी पढ़ लोगे तो आगे आपको याद रहेगा कि हाँ यार b.com में पढ़ा था, वही सारी चीजें, बस एक बार गो थ्रू करना है और अच्छे से नोट्स बनाना है, क्लियर। बाकी कॉर्पोरेट टैक्स प्लानिंग मेरे हिसाब से ना इन दोनों को कोर नहीं करना चाहिए, तो कोर में डालना चाहिए था, कॉर्पोरेट टैक्स प्लानिंग को नहीं डाला। कॉर्पोरेट टैक्स प्लानिंग अगर आपने इनकम टैक्स पढ़ा हुआ है सेमेस्टर तीन के अंदर तो आपके लिए ईजीएस्ट हो जाएगा ये भी पढ़ना, ठीक है। तो ये था सर।
sol वालों के अंदर थोड़ा सा कम ऑप्शन दिया गया है, जो बच्चे sol का रिजल्ट, अभी sol का रिजल्ट आया है, ये दोनों तो कोर सब्जेक्ट है, मैनेजमेंट और ऑर्गेनाइजेशन, तो मैनेजमेंट लेना है और इसमें बिजनेस स्टैट्स लेना है, एडवर्टीजमेंट एंड पर्सनल सेलिंग। यहाँ पे ना एक कहावत है, एक कहना है कि शॉर्टकट ना किसी चीज का होता नहीं है। अगर अभी जो बच्चा शॉर्टकट की बात करता है ना तो फ्यूचर में बहुत रोना पड़ता है उसको शॉर्टकट के चक्कर में। क्यों सर? क्योंकि अभी वो सोचता है यार शॉर्टकट में हम पास हो जाएंगे, शॉर्टकट में ये हो जाएगा, बाद में देख लेंगे। अगर आपने अभी मेहनत कर ली ना इस टाइम पे इन सब्जेक्ट्स, मानता हूं कि स्टैट्स प्रैक्टिकल सब्जेक्ट है, मैनेजमेंट भी प्रैक्टिकल है, तो तीन तीन प्रैक्टिकल आपको लेके मेहनत करना पड़ेगा। अभी मेहनत करना बाद में आपके इजी हो जाएगा। मैं सिंपल सी बात कहूँ ना, अगर मैं मैं तो पढ़ा, अगर किसी ऐसे पर्सन से पूछो जिनकी उम्र ज्यादा हो गई है, ठीक है, और उम्र ज्यादा इन द सेंस वो मान लेते हैं कि तीस साल का एज हो चुका है उसका, थर्टी ईयर का, और उसने पढ़ाई से अनटच रहा, और उससे बोलो कि आप एक काम करो एमबीए की कोर्स कर लो, आपको पचास हजार रुपए की सैलरी मिल जाएगी महीने की, कर लो बस आपका हो जाएगा। वो व्यक्ति एमबीए नहीं कर पाएगा क्योंकि वो पढ़ ही नहीं पाएगा, पढ़ाने की कैपेसिटी खत्म हो चुकी है, पढ़ने की सारी चीजें खत्म हो चुकी है, बहुत दिनों से स्टडी से दूर हो चुका है, वो नहीं पढ़ पाएगा। और स्टिल अगर उसे आसान सब्जेक्ट मिले तो शायद कर भी ले, लेकिन आपके केस के अंदर यहाँ पे मैं इसलिए बोल रहा हूँ कि ये प्रैक्टिकल, क्योंकि अभी इस टाइम पे आपको कितना मर्जी भी टफ से टफ से सिलेबस आ जाए, सपोज करो ये सारे कोर होते तो करते ही हम, तो इसलिए मैं कह रहा हूँ कि अभी आप कर लीजिए, आगे आपको बेनिफिट मिलेगा। तो थैंक यू सो मच। थोड़ी वीडियो लंबी हो गई है, ये सिर्फ BCom ऑनर्स सेमेस्टर चार वाले बच्चों के लिए था। मिलते हैं नेक्स्ट इसी तरीके से सब्जेक्ट्स, और जो सब्जेक्ट छः का भी बोल रहे हैं ना, इस समय सब्जेक्ट पांच का मैंने बताया सिलेक्शन, सब्जेक्ट छः में भी बोल रहे हैं ना जो बच्चे कि एक साथ आएगा, तो जैसे ही छः का पोर्टल खुलेगा तो उसके हिसाब से देख के बता दूंगा कि क्या क्या आपको ऑप्ट करना है। थैंक यू सो मच, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।